Hey guys, how are you all? I hope you all are fine and I welcome you all in this new lesson. तो दोस्तों इस वीडियो में हम लोग बात करेंगे Carbon Dating के बारे में। Carbon Dating एग्जैक्टली क्या होती है सही बातें आपको बताऊंगा, बेसिक बातें बेसिक से आपको स्टार्ट करूंगा बताना। तो दोस्तों वीडियो को मैं स्टार्ट करूं उससे पहले अगर अब तक आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो आप चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। इस चैनल पर आपको इंग्लिश लैंग्वेज के वीडियोस मिलते हैं, आपको जनरल स्टडीज़ के वीडियोस मिलते हैं, साथ में आपको इस तरह के नॉलेज के टिप्स मिलते रहते हैं, छोटे छोटे कंसेप्ट मैं आपको कवर कराता रहता हूँ, राइट। तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए अगर नहीं किया है तो। बात करते हैं Carbon Dating के बारे में, बट बिफोर that इसमें जो carbon वर्ड है इसका क्या मतलब है एक बार इसको देख लेते हैं। So what is carbon all about? When we talk about carbon, तो carbon जो होता है दोस्तों इसका एटॉमिक नंबर होता है सिक्स और इसका एटॉमिक मास होता है लगभग डबल, that is twelve. ये इसका सिंबल है और इसका केमिकल नेम है carbon. Carbon सभी लोग जानते हैं, आप मैं जितनी भी लिविंग बींग्स हैं सभी carbon के बने होते हैं, चाहे वो इंसान हो, एनिमल हो, कोई प्लांट हो, everything is made up of carbon. जो हम फ्यूल आजकल यूज़ करते हैं दोस्तों, जो कई साल पहले जो जानवर दब गए उनसे carbon से कन्वर्ट हुआ फ्यूल, जो फ्यूल आज हम यूज़ कर रहे हैं, तो that is also a carbon. तो यहाँ पर सबसे बड़ा एडवांटेज ये है, carbon सभी लिविंग बींग्स में पाया जाता है, राइट। अब इसी को यूज़ करके Carbon Dating की जाती है। तो एग्जैक्टली Carbon Dating होती क्या है एक बार देखते हैं। So carbon dating is a technique, ये एक तरह की टेक्निक है जिसमें ये पता किया जाता है कि जो लिविंग बींग्स है वो कितना पुराना है। मान लीजिए किसी का कंकाल मिला या कुछ भी ऐसा मिला, मान लीजिए कोई हमें लकड़ी मिली, तो वो लकड़ी जो है वो कितनी पुरानी है, क्योंकि लकड़ी कभी लिविंग रही होगी, इंसान कभी लिविंग रहा होगा, तो वो carbon का बना हुआ होगा बेसिकली। तो carbon होने की वजह से हम उसकी एज पता लगा सकते हैं। अब जब कोई मान लीजिए कोई मरता है, मान लीजिए कोई आज से पाँच हज़ार साल पहले कोई आदमी मरा होगा पाँच हज़ार साल पहले, तो ऐसा तो नहीं वो अपने गले में पट्टा डाल के मरा होगा, मैं इतने साल में मरा हूँ, नो। तो हमें पता कैसे चलता है, उसी पता करने के तरीके को Carbon Dating कहते हैं। ये जो मेथड है दोस्तों इसे डिस्कवर किया था विलियम फ्रैंक लिबी ने 1946 में, भारत की आज़ादी के जस्ट एक साल पहले ही। सबसे पहले उन्होंने दोस्तों एक लकड़ी की एज को पता लगाया था और इसके लिए इन्हें नोबेल प्राइज मिला था केमिस्ट्री का। तो ये तो आपने जाना basic introduction about the carbon dating. अब हम एग्जैक्टली बात करते हैं Carbon Dating होती क्या है। अगर दोस्तों मैं Carbon Dating की बात करता हूं तो Carbon Dating में हम लोग carbon के आइसोटॉप्स का यूज करते हैं। अभी आइसोटॉप क्या चीज़ है चलिए एक बार बता देता हूं। आपको पता है कोई भी जो एटम होता है, जैसे carbon का ही एटम है, वो तीन चीज़ों से मिलकर बना होता है, इलेक्ट्रॉन, प्रोटॉन एंड न्यूट्रॉन। तो जो इलेक्ट्रॉन होते हैं ये ऐसे बाहर घूमते रहते हैं, आपने बेसिक केमिस्ट्री में पढ़ा होगा, और जो प्रोटॉन और न्यूट्रॉन होते हैं वो इसके न्यूक्लियस में रहते हैं। तो हमें इलेक्ट्रॉन से कोई मतलब नहीं है। तो बेसिकली आइसोटॉप किसी भी एटम का कैसे पता चलता है, आइसोटॉप वो होता है जिसमें प्रोटॉन तो सेम होते हैं लेकिन न्यूट्रॉन अलग-अलग होते हैं। तो इसी तरह से जो हमारा carbon है दोस्तों, इसका भी आइसोटॉप होता है।
इसके तीन आइसोटॉप बेसिकली होते हैं, एक होता है carbon 12, एक होता है carbon 13, एक होता है carbon 14, carbon 12, 13 एंड 14। इसमें दोस्तों ये तीनों जो होते हैं इसमें 12, 13, 14 है, ये इसके नंबर ऑफ न्यूट्रॉन होते हैं। अब यहाँ पर जो carbon 12 और 13 है ये बहुत स्टेबल होते हैं, ये चेंज नहीं होते हैं, ये बने रहते हैं, जितने रहते हैं लास्ट तक उतने ही रहते हैं। लेकिन दोस्तों मैजिकल काम करता है Carbon Dating में, वो होता है carbon 14। Carbon 14 एक्चुअली रेडियो एक्टिव होता है जो कि अनस्टेबल होता है और इसकी हाफ लाइफ हमें पता है। हाफ लाइफ मतलब कितने समय में ये आधा रह जाता है ये हमें पता है, वो है लगभग 5730 साल। तो साइंटिस्ट जो होते हैं दोस्तों Carbon Dating में carbon 14 का ही यूज़ करते हैं और carbon 12 तो स्टेबल रहता है। तो बेसिकली ये क्या करते हैं, जब भी कोई लिविंग जो क्रिएचर होता है वो मर जाता है तो उसमें carbon 14 की जो क्वांटिटी होती है वो कम होने लगती है, लेकिन carbon 12 जो होता है वो बर-, बरकरार रहता है। तो ये carbon 12 और carbon 14 का रेशियो निकाल के उस लिविंग क्रिएचर की एज बता सकते हैं कि एज इतना एज पुराना है, राइट। तो ये दोस्तों बहुत ही साइंटिफिक चीज़ है। इससे आजकल जो हड़प्पा में जो हमें, अ, अ, कंकाल मिले उनकी एज हम पता करते हैं। आज जो हमारे जो ह्यूमंस जो हमारे एंसेस्टर है उनके हमें कंकाल मिले तो उनकी एज हम पता करते हैं। तो मोस्टली एज हम यहीं से पता करते हैं। लेकिन दोस्तों Carbon Dating की भी एक लिमिटेशन होती है, that I want to discuss with you. इसकी लिमिटेशन दोस्तों ये है कि ये उन्हीं लिविंग ऑब्जेक्ट्स के बारे में बता सकता है जो लगभग 50 से 60 हज़ार साल पुराने हैं, नॉट मोर देन दैट। तो this is the limitation of the carbon dating, just remember this. तो ये तो दोस्तों बात रही, ये तो सारी हमारी लिविंग, अ, ऑब्जेक्ट्स की। लेकिन अगर मान लीजिए कोई ऐसा ऑब्जेक्ट है जो लिविंग नहीं है, नॉन लिविंग है, मान लीजिए कोई पत्थर है, तो उसकी एज कैसे पता करेंगे? उसकी एज को पता करने के लिए, नॉन लिविंग थिंग यानी स्टोन की एज को पता करने के लिए हमारे पास एक मेथड होता है जिसको बोलते हैं हम लोग optical stimulating luminance. You can see in the picture, OSL method के थ्रू हम लोग पता करते हैं, राइट। तो दोस्तों ये था वीडियो अबाउट Carbon Dating. मैं उम्मीद करता हूँ आपको वीडियो अच्छा लगा होगा, आपको नई बातें जानने को मिली होंगी दोस्तों। ऐसे ही और कंटेंट मैं आपके लिए लेके आता रहता हूँ। अगर आपको वीडियो अच्छा लगा है, मेरा काम पसंद आ रहा है, तो आप वीडियो को जरूर लाइक करिए, आपके जो भी दोस्त हैं उनके संग शेयर करिएगा। अगर वीडियो वायरल होगा, लोगों तक पहुंचेगा, तो डेफिनेटली मुझे भी अच्छा लगेगा, चैनल ग्रो होगा, आपके लिए मैं और अच्छा और बेटर कंटेंट लेके आऊँगा, right. So that is all about this video. Thank you so much for watching, take care.